हेलो नमस्कार दोस्तों आपका मेरे यूटूब चैनल पर स्वागते दोस्तों आए आज हम हिंदी साहित्य के इतियाश के बारे में अधिन करते हैं हमने पिछले वीडियो में आधिकाल के बारे में अधिन किया था और आज हम अधिन करेंगे बगतिकाल के बारे में बगतिका कब से कब तक माना जाता है तो इसके लिए बगतिकाल माना जाता है या बोगतिकाल की किस तरह का साइतिय रचा गयाmers इसके बारेमें हम अज्यन करेंगा आज तो देखेए समझ व्यात्मक्ता यानी भक्ति काल की पर्मोख विशयेस था समझ व्यात्मक्त desired और गुरू की महिमापर विशयेस बल दिया गया प्रेम की मेयता का परतिबाधन गया इहम बाओं की त्याग पर इस काल के साहित्य पर बल दिया लोग बासाओं की परदानता रही है इस काल में इस काल में लोग बासाओं की परदानता रही है और बगती वे सरंगारस की भी परदानता रही है नीति कावे की स्रिष्टी इस काल में हुई है ये काल लोग से गेरासानी दिभाव इस काल में हुआ है अब भक्तिकाल की काईवे दाराएं भक्तिकाल की काईवे दाराएं भक्तिकालें सहित्ये दो भागों में बांटा गया दा यानि निर्कुन काईवे और सब्गुन काईवे देखिए यह निर्कुन काईवे और यह सब्गुन ती ज्यनकर श्राइशा का जो szंथ कईवेदारह भी कैना टिये और दूसरी प्रेमा स्रेशा का जो सूपि कईवेदार सша की रामार草 कि पडे को के सकते हैं और सूपि को बत्स एकना को सुर्दाЗ को के सकते हैं अब देखिए यह ग्यानसरी इसाका जिसको संत काईवे इसाका संत काईवे दारावी केते हैं यह निर्गुन वे निराकार उपासना पर बल देते हैं और बहुदेवाद और अवतारवाद का विरोध गड़ते हैं यह ग्यानसरी इसाका है वो एद्वेतवाद से प्रभावी तो यह ज्याना सरह साका के अंतरगत है अब इनके परमुक्षंत और कभी कौन से हुए परमुक्षंत कभियों में पहला इस्तान कभीर दास का है जिनका जन्म 1398 वेश्वी और मर्ट्यूपंद्रे उच्शी धरमदास ने बिजग नाम से किया अब बिजग की अलग अलग भाग है साकी सबद और रमैनी यह बिजग के बाग है और कभीर की बासा कभीर की बासा को सदूगडी जो आचारी रामचंदर सूकलने का है और ग्यान काइड के समर्टक थे कभीर कभीर मूर्ति पूज अब पंच मेल खीज़ी किसने कहा श्यामसुंद्र दास ने और कभीर को वानी के डिक्टेटर कहा हजारी परसाद दिवेदी ने कभीर को वानी का डिक्टेटर कहा है अब देखे कबीर के बाद में नाम देव का जन्म 1270 इसवी को माराश्ट्र में हुआ और मर्थ्यू 1350 इसवी मुई ये संद काईवे के परवर्तक के परवर्तक और ये बारकरी संपरदाय के परवर्तक रहे हैं और नाम देव के अबंग परसिदे ठीक है और इसके बाद में रेधास अब रेधास का जन्म भी कबीर के जन्म 1370 इसवी में बनारस में हुआ है ये जाती के चरम कारते और रेधास में सांती सयम और विन मरता थी जबकि कबीर में ऐसा नहीं देखने मिलता है कबीर में रेधास कहे जाते हैं अब उदेदास के गुरू भी रेधास ही थे यानि इनके सीशे के नाम उदेदास और इनके बाद में नानक देव का जन्म हुआ है 1439 और तलवंडी पाकिस्तान में पूत्र का नाम इनके स्रिचंद और लक्ष्मी चंद था अब सिरिचंद जो आगे उदेदास और नानक देव का अन्य परसिद ग्रणत ग्रंत अानक के बाद में सुंदर दास का जन्म 1500 यह सारजस्तान भोगा यह दादू दयाल के सीशे थे ओर सर्वादिक यानि दादू पंतियों में सर्वादिक विद्वान और पंडित कभी ते और संगारस के गोर विरो तेय यानि ये सरंगा रसका विरोद करते थे काईवे का बावपक्स वेकलापकस दोनों ससक्त इनके का सुंदरदास के वे और इनके ग्रंत है घ्ञान समूद्र और सुंदर विलास दादू दयाल दादू दियाल का जन्मवा 1544 हुस्वी एहमदबाद में और देहां तवा सोले सो तीन इस्वी नरेना जेपूर में और नरेना यान नरायना नरायना जेपूर इनकी करम इसली राजस्तान ही रही है और इनकी बाणियों का संग्रे हर्डेवानी नाम से हैं और दादू को राजस्तान का कबीर का जाता है अब दादू पंति संपरदाय को संपर्दाई भी कहते हैं या निपक संपर्दाई भी कहते हैं दादू के कुल पावन सीशिय थे और इनके सत्संग इस्तल को अलग दरीबा का जाता है और दो पुत्र थे दो पुत्रों के नाम गरीबदास और मिस्किंदास गरीबदास और मिस्किंदास इसके बाद में मलुक का के गए सबके दाता राम यानि इस मंत्र के यह रचिता मलुक दास है और इनके बाद में चरणदास चरणदास का जन 1793 देहरा गाउं अलवर में हुआ वास्त्विक नाम अब चरणदास का वास्त्विक नाम तो रणजी था िनने संत बने लेख बाद भी ने चरणदास का गया और शीशयों में इनकी शीशयों के नाम परशिदे ऑर जोलवर की थी देरा गाओं की सेजवई और दयवई ये इनकी शीशा है थी अन्य निर्कुन पंतिवें में हरिदास निरंजनी और रजब स्वामी प्राणनात धरमदास और सुत्रदास ये अन्य निर्कुन पंतिवें अब देखिए ये दरमदास जो दरमदास है वो कबीर के शीशे थे और ये सुत्रदास ये सुत्रदास है मलुकदास के शीशे और रजब रजब दादू दयाल के शीशे चलिए आगे चलते हैं अब देखिए प्रेम स्रैसा का प्रेमासरी साका को सुपी कंवेदार भी का जाता है अब इसंपको नितु ज्यशे देते किसमें पहले सबसे पहले पेखमर साब की महिमा का गहन फिर उस समें के अब सनंगार दो तरह को उता है एक स्रींग संगार यन्होंने वियोक संंगार को पर्दान ता दिये अब पर्मुख सूपी कभी कोण कोण से वें पर्मुख सूपी कभी और उनकी रचनाई असाइत असाइत ने लिखी हंसावली 137 इस्वी में मुला दाउद ने लिखी चंदाईन 139 इस्वी में अब इसमें मुला दाउद की चंदाईन में नाई कोण है लोरिक देव और नाई का चंदाईन है कुतुबन की मरगा होती 1503 इस्वी में लिखी गई और जाईसी की पदमा होते 1544 इस्वी 1544 इसमें सेरसा का सासंदा सेरसा सूरी का और इसके नाई के रतन सेन और नाई का पदम माउत और नागमती मंजन मंजन ने मदुमालती लिखी 1545 में अब इसमें नाई का तो मदुमालती है नाई के मनोर उस्मान उस्मान ने चित्रावली लिखी 1613 इसमें जांगीर का सासंता नाई नाई के इसमें सुजान और नाई का चित्रावली और पूकर ने रस रतन लिखी 16 पूकर ने रस रतन शोले सोटा राइस्वी में और शेक नभी ने ज्यांदीप सोले सोनी सीष्वी इसमें भी जांगीर का इस्थासन गाल था नाई का देव जानी ये नाई ज्यांदीप इसमें और कसिम्सा ने हस जवाईड लिकी 1731 सीष्वी नूर मुमद ने इंद्रावती 1734 सीष्वी और एक गरंट और लिका अनुराग बांसुरी अनुराग बांसुरी नूराग बांसुरी इन्नों लिकी सासे 764 येंडिजिवी में सूपी काईवेदारा में मलिक मुमत जायशी को परतिनी दिक भी का जाता है अब इनके परमुगरंद कोनों से हैं मलिक मुमत जायशी के मलिक मुमत जायशी के परमुगरंद है पदमावत पदमावत अकरावट और आखिरी कलाम पद्मावत अक्रावट आखिर कलाम अन्य गरंतों में इनके कहर नामा चित्रे का कनावत पद्मावत में साथ अर्दालियों पर एक दोवा है साथ साथ अर्दालियों के बाद में एक दोवा पद्मावत में पद्मावत में अलगलग परतिक माना गया है जैसे चितोड को तन का पर्तिक माना गया है, राजा रतन सेन को मन का पर्तिक माना गया है, सिंगल गट को हर्दे का, और पदमाउती को बुद्धी का, सुवा गुरु है, और नागमती दुनिया दंदा का पर्तिक है, रागउ चेतन सेतान का पर्तिक है, अलाउदिन खिलजी म प्रतिक है और पदमावत में कुल कितने घंड है 57 57 में 30 माहें वो नाघमती वियोग घंड है पदमावत में 12 मासा 12 मासा से सुरू होता है जाईशी परेम की वेदना के कवी कहे जाते हैं ये किस ने का आचारी रामचंदर सूकलने पद्दमावत हिंदी साहिते का एक जगमगतारत ने ये भी आचारी रामचंदर सूकलने का अग्रावट में देवनागरी वरनमाला की सुपी सिदान्तों के अनुसार व्याख्या की गई है यानि अक्रावट जो जायशी का प्रमुग्रंद है इसमें देवनागरी वर्णमाला के सुपी सिदान्तों के अनुसार व्याख्या की गई है और पहली सुपी रतना अब अलग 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 विद्वानों ने साहित रचना माना है रामकुमार वर्माने मुला दहुत की चंदा इनको पहली रचना माना है तो दोस्तों यह बक्तिकाल के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद